हिमाचल में इन दिनों सरदार पटेल युनिवरस्टी मंडी का मामला गरमाया हुआ है। भाजपा सुखु सरकार पर युनिवरस्टी को बंद करने का आरूप लगा रही है। वहीं मुख्यमंतरी सुखुविंदर सिंग सुखु ने मामले को लेकर पूर्व भाजपा सरकार क को ही लपेटे में ले लिया है शिम्ला में मीडिया से बाचीत में मुख्यमंत्री सुखवेंदर सिंग सुखु ने कहा कि पूर्व की भाजपा सरकार ने जिस तरह स्कूल खोले जहां बच्चे नहीं है और टीचर नहीं है उसी तरह इनोंने युनिवर्स्टी भी खोल दी क्य क्या बोले मुख्यमंत्री सुनिये विस्तार से कोई विश्य विद्यालय जो खुलता है उसके कोई नियम स्कालून होते है आपने ठीक है कि चनाबों से छे मीने पहले जैराम ठाकुर्जी ने सर्दार पटेल मंटी युविस्टी खोली और खोली कहां कॉलेज में और उसके साथ कॉलिज को एफिलेट कर दिया जिस तरह स्कूल खोले ना उसमें टीचर नहीं है बच्चे नहीं है कुछी तरह इन्होंने युविश्टी भी खोल दी अब युविश्टी में जितने बच्चों के पेपर होने है उसका इंफ्रस्ट्रक्चर नहीं है वालेटी एजूक जो भी काम कर रहे हैं हम यह देख के काम नहीं कर रहे है कि हमने चुनाबों में लेड़ना चाहते थे और चुनाम में फैदा उठाना चाहते थे हम जो भी काम कर रहे हैं हम यह देख के काम कर रहे हैं कि हमने चुनाबों में लें आउ चुनाब लनना है हमने Jungla रहकर रात पहनुचाहिए तो यह देख कि रहत पहूंचики आम आदमी के घर तक हमारी सरकार पहुंचे और गरीब के voisins दरम नेया जा रहे हैं रोज रिव्यू मीटिंग ले रहे हैं यह सरकार की कर्टब्या निश्टा को दशाता है और जहां तक मंडी इन्वस्टि की बात है मंडी इन्वस्टि को कोई बंद करने का राजने तीक लाब उठाना चाहते हैं लोगसभा चुनाव आ रहे हैं तो तरहतरा के और अपना ध्यान हो पत्तरकारिता के माध्यों से अपनी और करशित करवाना चाते यही उनका मुक्त बतादें की नेता प्रतिपक्ष जैराम ठाकुर ने सरदार पटेल विश्विद्याले मंडी के कारिक्षेतर में कटौती करने के मुख्यमंत्री के फैसले को बहुत ही निं खोले गए विश्विद्याले को बंद करने की साजिश कर रही है सुखु सरकार SPU मंडी के साथ 113 वहवार कर रही है जैराम ठाकुर ने कहा कि SPU के कारिक्षेतर से जिलाचंबा कांगडा के साथ साथ आनी और निर्मंड के कॉलेजों को बाहर करना मंडी विश्विद्याले EWN24 News Choice of हिमाचल के साथ हिमाचल और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News Choice of हिमाचल के साथ